Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi official zone. This is Riddhi. और दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोग के Environment Education के लास्ट आप लोग 2017 से लेके 2020 तक के अब तक के जितने भी previous year question में वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में देखने को मिले हैं, तो वो आज मैं आप लोग के साथ बताऊंगी कि किस तरीके से क्वेश्चन आप लोगों को 2017 से 20 के बीच में आए थे। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा दोस्तों। और कोशिश कीजिएगा जब आप बेल आइकन को प्रेस कर रहे हो तो वहाँ पे ऑल पे क्लिक कीजिएगा, जिससे कि जैसे ही लेटेस्ट वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक तुरंत पहुँच जाए। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यह है दोस्तों, मैंने ऑल सब्जेक्ट की आप लोगों की previous year के क्वेश्चन पेपर के साथ साथ previous year के क्वेश्चन पेपर विद आंसर भी अपलोड किए हुए हैं, उसकी प्लेलिस्ट रेडी करी हुई है। अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, अगर इस वीडियो पे सबसे ज़्यादा रिक्वेस्ट आती है, क्योंकि मैंने अदर सब्जेक्ट की इसीलिए आंसर डाले थे क्योंकि मुझे काफ़ी हद तक रिक्वेस्ट आई थी, तो अगर इस वाले की अगर आप लोगों को नीड है तो ज़्यादा से ज़्यादा इस पर कमेंट कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिएगा, जिससे कि मैं आपके एग्जाम से पहले इसके आंसर अपलोड करने की कोशिश करूंगी, क्योंकि काफ़ी हद तक मेहनत लगती है दोस्तों, अलग से टाइम निकाल के आप लोगों के लिए आंसर भी प्रोवाइड किया जा रहा है। आप लोग जैसे ही जानते हैं कि आंसर के भी यहाँ पे आप लोगों के फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हो जाएगा मेरे चैनल पे, काफ़ी हद तक इसके चार्जेस भी अवेलेबल हैं, बट नो इशू। बट मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो जो आपका 2017 में क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया था, इसमें भी आपके 10 क्वेश्चन दिए गए थे, जिसमें से आपको कोई भी 8 क्वेश्चन करने थे। पहला क्वेश्चन आप लोगों को पूछा गया था write one kind of environment, यानी कि आप लोगों को पर्यावरण का एक प्रकार बताना था। उसके बाद write one component of ecosystem, two advantages of forest भी है यहाँ पे। उसके बाद फोर्थ पूछा गया था कि write one method of water conservation. उसके बाद फिफ्थ आपका एमसीक्यू टाइप का है कि आपको बताना है कि इनमें से कौन सा नेचुरल रिसोर्सेज है, soil energy, sorry solar energy, land, water या ऑल ऑफ द अबव। इसका आंसर जब आप लोग बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करेंगे तब मैं कोशिश करूंगी कि मैं ऑन टाइम अपने चैनल पे अपलोड कर दूं। बाकी एजुकेशन यानी कि आपके Environment की मैंने पूरी की पूरी प्लेलिस्ट रेडी कर रखी है। अगर आप लोग को उसकी मैराथन क्लासेस चाहिए दोस्तों तो आप लोग मुझे कमेंट पे बताइएगा ज़रूर, मैं कोशिश करूंगी कि Environment Education की आपकी मैराथन क्लासेस अवेलेबल कर दूं ऑन टाइम। बट आपकी रिक्वेस्ट होगी तभी आपकी मैराथन आएगी, अदरवाइज प्लेलिस्ट रेडी कर रखी है, आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में जितने भी आप लोग के चैप्टर मैंने वहाँ पे लेक्चर लिए हुए हैं उतना भी पढ़ लेंगे तो काफ़ी हद तक आपका पेपर क्लियर हो जाएगा, उससे ज़्यादा पढ़ने की आप लोग को नीड नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट आप लोगों को यहाँ पे ट्रू फॉल्स पूछा गया है सेवन्थ वाला। उससे पहले आप लोगों का सिक्स में पूछा गया है name one advantages of wild animal, आपको कोई भी एक एडवांटेजेस बताना है। उसके बाद आप लोगों को पूछा गया है कि Indian board of wild life was establish in 1915 is in true या फॉल्स।
अगर आपका आंसर फॉल्स हुआ या ट्रू हुआ, वो मैं आपको अगर आंसर की वीडियो आएगी तो मैं डिस्क्राइब करूंगी किस तरीके से आपको करना है। उसके बाद एट्थ में है कि write one cause of ozone hole, आप लोग को एक कारण बताना है, डिसएडवांटेजेस बताने हैं आपको फ्लड के, और आपको एक कारण बताना है कि किस कारण से आपका अर्थक्वेक आता है, तो ये आपको रीजन लिखना है। 2018 का पेपर देख लेंगे तो उसमें आप लोग को जो पूछा गया था दोस्तों, तो आप लोग का पहला क्वेश्चन आपका पर्यावरण की डेफिनेशन पूछी गई थी। उसके बाद पूछा गया था कि Kanha national park is situated in which state, कौन से आपके राज्य में स्थित है वो बताना है। नेक्स्ट है आप लोगों का डिफाइन बायोडाइवर्सिटी। नेक्स्ट उसके बाद आप लोगों को which gas is mainly responsible for the green house effect, आपको बताना है कि ऐसे कौन सा गैस रिस्पॉन्सिबल है आपके ग्रीन हाउस इफेक्ट होने की वजह से। Earth day is observed on, याद रखिएगा एनवायरनमेंट का पेपर है तो आप लोगों को अर्थ डे जरूर पूछा जा सकता है कि कौन सा है, और एक, एक इंपॉर्टेंट है, शायद आपके आगे में क्वेश्चन आएगा जो रिपीट हो जाता है, तो आप लोग कुछ डेट तो जरूर याद करके जाइएगा। अदरवाइज मैंने एनवायरनमेंट का आप लोगों का फुल फॉर्म की भी वीडियो बना रखी है, अगर आप लोग उसे एक बार दो मिनट के लिए भी देख सकते हैं तो देख लीजिएगा, क्योंकि काफ़ी हद तक बेनिफिशियल करेगी, क्योंकि इन एग्जाम में आपकी फुल फॉर्म आती है तो आप लोग लिख सकते हैं। उसके बाद आप लोग की फुल फॉर्म पूछी गई है, बी ओ डी कौन सी होता है। उसके बाद itai itai diseases is caused by which element, कौन से एलिमेंट से होता है ये बताना है। उसके बाद पूछा गया है कि phytoplankton are the member of which ecosystem, कौन से पारितंत्र का मेंबर है वो बताना है। Taj Mahal is threatened due to which gas. और नेक्स्ट आपका टेंथ पूछा गया था in term of biodiversity which is the richest area in India, तो आपको इसमें बताना है कौन सा रिचेस्ट एरिया है। ये आप लोगों का 2018 के कुछ पूछे हुए कुछ क्वेश्चन है, और आप लोगों को पता है एनवायरनमेंट और इकोसिस्टम से ज़्यादा क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आप लोगों का आ जाता है यहाँ पे 2019 का पेपर आप लोग बोल सकते हैं, तो इसमें आप लोगों से पूछा गया है पहला कि who coined the term ecosystem, आपको बताना है कि किसके द्वारा इकोसिस्टम गढ़ा गया था या फिर रचा गया था। What is the full form of W W F, आपको फुल फॉर्म बतानी है, उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी, अथवा प्लेलिस्ट चेक करेंगे आप लोग तो मैंने ऑल इन वन की भी फुल फॉर्म की एक वीडियो बनाई है, आप बस रफली भी अगर एक बार देख लेंगे तो आप लोग फुल फॉर्म ईजिली से कर सकते हैं। उसके बाद है write two renewable sources of energy, उसके बाद आपको दो सोर्सेज बताने हैं। उसके बाद आपको बताना है कि वैली ऑफ फ्लावर कौन से स्टेट में स्थित है। सिक्सटीन्थ आपका आता है द वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। जैसे मैंने आपको कहा था कि आप लोगों के एनवायरनमेंट का पेपर है तो शायद आप लोग कोई ना कोई एक डेट पूछ ली जाएगी, अर्थ डे कब मनाया जाता है, एनवायरमेंटल डे हो गया, तो आप लोग इसे करके जाइएगा। नेक्स्ट आपको जैसे देखेंगे रिपीट हुआ है आपका क्वेश्चन कि कौन सा गैस आपका ग्रीन हाउस इफेक्ट होने का कारण हो जाता है, तो आप लोग का क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक की तरह आपको डैश दिया हुआ है तो फिलिप भी पूछा जा सकता है। उसके बाद पूछा गया है Rann of Kutch is famous और विच एनिमल, राइट। उसके बाद आपका आएगा O N G C stand for, एक तरीके से फुल फॉर्म बतानी है कि ओ एन जी सी आप लोगों का क्या है। In which year project tiger was started, अब आपको इसमें बताना है कि कौन से साल में प्रोजेक्ट टाइगर का काम स्टार्ट हुआ था। ट्वेंटी वन यानी कि आपका टेंथ क्वेश्चन आप लोग बोल सकते हैं। तो इसमें आप लोगों को पूछा गया था कि national park led to conservation of rhinoceros is. तो इसका आंसर आप लोगों के ये टू थाउजेंड आप लोग नाइनटीन का पेपर है जो आप लोगों के Environment Education का आया हुआ था। दोस्तों हिंदी मीडियम वालों की भी काफ़ी रिक्वेस्ट आती है कि मैम इसे हिंदी में अपलोड कीजिए, तो Previous year का क्वेश्चन पेपर चैनल पे अपलोड है, आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो इसका क्वेश्चन की हिंदी आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अदरवाइज मैं आप लोगों को थोड़ा तो एक्सप्लेन कर रही हूँ तो इससे आपको हिंट मिल सकती है। नेक्स्ट आप लोगों का जो टू थाउजेंड ट्वेंटी का पेपर आया था वो ये था कि आखिरकार आप लोगों से वापस रिपीट पूछ लिया गया था, राइट। आप लोग के जो अभी तक जो मैंने पेपर डिस्कस किया है, सॉरी इसमें एक पेपर का मिसप्रिंट हो गया था, तो दोस्तों उसमें आप लोगों के 2018, 19 और 20 का पेपर डिस्कस हुआ है। 2017 का पेपर है जो भी आपके सामने स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा है। इसमें आप लोगों का वेरी शॉर्ट में पूछा गया था कि what is ozone layer depletion, आप लोगों को ओजोन परत के क्षरण के कारण बताने हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों से ये पूछा गया था। दूसरा आप लोगों से यहाँ पे पूछा गया था कि आपको एक कारण लिख के बताना है कि फ्लड होने का क्या कारण है, और आप लोगों ने देखा होगा ये रिपीट क्वेश्चन है, 2017 का था, जो मैंने फर्स्ट पेपर स्टार्टिंग में डिस्कस किया था वो 2018 का था, तो उसमें भी आपका फ्लड का क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप लोग इस कारण फ्लड और अर्थक्वेक का जरूर करके जाइएगा। फोर्थ आप लोग का पूछा गया है role of school in environmental conservation, यानी कि आपको बताना है कि स्कूल का क्या रोल है एनवायरमेंटल कंजर्वेशन में। आप लोग का फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया था। उसके बाद आपका फिफ्थ यहाँ पे पूछा गया है, आप लोग को बताना है full form of F R I. जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि आपके हर एक क्वेश्चन पेपर में आपका एक कम से कम फुल फॉर्म तो आएगा ही दोस्तों, तो आप लोग अगर फुल फॉर्म अच्छे से कर लेंगे तो एक नंबर तो आप इजीली से अवेलेबल करा सकते हैं। उसके बाद सिक्स्थ आप लोगों से पूछा गया है write remedies of soil conservation, आपको सॉइल कंजर्वेशन के उपाय बताने हैं, तो आप लोगों का ये वेरी शॉर्ट में है, अकॉर्डिंग टू नंबर आप लोग उसके उतने ही पॉइंट लिखेगा, उससे ज़्यादा लिखने की आप लोग को ज़रूरत नहीं है। सेवन्थ में आप लोगों से यहाँ पे पूछा गया था कि आप लोगों को नॉइज़ पॉल्यूशन के स्रोत लिखने हैं, तो आपका अगर वेरी शॉर्ट एक नंबर का है उसके अकॉर्डिंग लिखिएगा, अदरवाइज आप लोग कोशिश कीजिएगा कि दो पॉइंट से ज़्यादा आप लोग वेरी शॉर्ट में आंसर मत लिखिएगा। उसके बाद एट्थ में आप लोगों से ट्रू फॉल्स पूछा गया है कि radioactive pollution is harmful for health, is in true या फॉल्स। इसका आंसर मैं आप लोगों को जल्द से जल्द बिल्कुल अब वो करूंगी, बट ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर कीजिएगा आप। ये काफ़ी हद तक आप लोग वीडियो देख लेते हैं दोस्तों, पर व्यूज़ के अकॉर्डिंग आप लोग लाइक नहीं करते हैं, तो प्लीज़ आप लोग मेहनत के अकॉर्डिंग के ही आप लोग उसे लाइक करना मत भूलिएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं कौन सा क्वेश्चन था। उसके बाद आप लोगों से यहाँ पूछा गया है कि pollution effect the ozone layer, यानी कि जो हमारा पॉल्यूशन है वो हमारे ओजोन लेयर को इफेक्ट यानी प्रभावित करता है, इज इन ट्रू या फॉल्स, ये पूछा था। और टेंथ आपका ये पूछा गया था कि what who is the chairman of central Ganga authority. तो ये कुछ आप लोगों के क्वेश्चन थे Previous year के जो आप लोगों से लास्ट टाइम पूछे गए थे वेरी शॉर्ट में दोस्तों। तो I hope आपके लिए काफ़ी हद तक ये वीडियो बेनिफिशियल हुई होगी।
वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग बच्चों को शेयर करेंगे, उनके लिए काफ़ी हद तक बेनिफिशियल होगी किस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों से पूछे गए थे। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतनी ही है। जो भी इंपॉर्टेंट आप लोगों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, अदरवाइज आप telegram channel पर ज्वाइन कर लीजिएगा, उसका भी लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। तो आज की वीडियो बस इतनी है, मैं नेक्स्ट वीडियो पर जल्द से जल्द मिलूंगी। Thank you for watching.